गुड मॉर्निंग आज हम लोग चैप्टर नंबर सिक्स पढ़ेंगे renewable energy renewable energy जो है, बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी है, जो जो हम लोग कंजप्शन करते हैं नॉन renewable energy का, वो बहुत ही ज़्यादा इन्वायरमेंट को डैमेज करता है और और क्या कहते हैं, जो other activity other human activity हैं, उन सभी से सबसे ज़्यादा यही कहते हैं डैमेज करता है। इलेक्ट्रिसिटी जो फॉसिल फ्यूल से क्रिएट करी जा रही है, उसका जो कंसंट्रेशन है वो भी बहुत हार्मफुल गैसेस एटमॉस्फेयर में पहुंचाता है। इससे क्या होता है कि हमारा इन्वायरमेंटल हेल्थ जो प्रॉब्लम है वो बढ़ती जा रही है और इस हमें कोई ऑल्टरनेटिव सोर्स ऑफ एनर्जी जो है ढूंढना होगा जो बहुत इंपॉर्टेंट और रिलीवेंट हो। Renewable energy जो है ये Renewable energy जो है ये जनरेट की जाती है ऐसे नेचुरल रिसोर्सेज से जो कंटिन्यूसली रिप्लेस किए जा सके। इसमें सनलाइट आता है, जियोथर्मल जो गर्म पानी के कुएँ सोर्स होते हैं, geothermal energy, wind energy, tidal energy, water और various other form of biomass. ये एनर्जी है can not be exhausted, ये कभी इतना इतनी जल्दी एग्जॉस्ट नहीं होगी और ये कॉन्स्टेंटली रिन्यू होती रहती है। और ये जो Renewable energy है ये क्लीन सोर्स ऑफ एनर्जी है जिसमें लिमिटलेस एनर्जी हम यूज़ कर सकते हैं और इसमें बहुत ज़्यादा एमिशन भी नहीं होता है और ये अवेलेबल होती है लोकली। और जो यूज़ है Renewable energy का ये greatly reduce reduce all sort of pollution, जितने तरीके से पॉल्यूशन हो रहा है काफ़ी हद तक ये रिड्यूस कर सकता है। जो most most of the renewable source of energy है ये नॉन पॉल्यूटिंग और ये क्लीन मानी जाती है। और लेकिन जो बायोमास है और बायोमास है जो रिन्यूएबल सोर्स में वो मेजर कंट्रीब्यूटर है इंडोर पॉल्यूशन, लेकिन ये जो है इंडोर पॉल्यूशन इसमें ज़्यादा है। रिन्यूएबल सोर्स एनर्जी जो कंप्राइज करते हैं सोलर एनर्जी इसमें सनलाइट यूज़ होती है, हाइड्रल एनर्जी इसमें वाटर यूज़ होता है, बायोमास एनर्जी इसमें फायर, एनिमल डग ये सब यूज़ होता है, क्रॉप रेसिड्यू जो बच्चा बच्चा होता है। जो जियोथर्मल एनर्जी है उसमें जो स्प्रिंग्स होती हैं, जो नेशनल ग्लेशियर्स होते हैं, हॉट स्प्रिंग या फिर जो ड्राई रॉक्स होती है माग्मा का, वहाँ से जियोथर्मल एनर्जी जो है वो वेव्स जो हाई टाइड लो टाइड होता है उससे तैयार होता है, ओशन थर्मल। और जो को जनरेशन है ये ज़्यादातर कहते हैं producing two forms of energy from one fuel, एक फ्यूल से दो या दो से अधिक जो एनर्जी निकली उसको को जनरेशन। और फ्यूल सेल जो हैं ये क्लीन सोर्स हैं, ये हाइड्रोजन हाइड्रोजन सेल इनको कहा जाता है। अब जो इलेक्ट्रिसिटी है ये ये फ्लो ऑफ एनर्जी जो होता है ये बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली एनर्जी है थ्रू आउट the world. लेकिन जो सोर्स है इसमें प्राइमरी सोर्स जो है ये सोलर, जो प्राइमरी सोर्स है Renewable energy की जिसमें विंड विंड सोलर और जियोथर्मल। सेकेंडरी जो है जिसमें नॉन Renewable energy जो जनरेट होती है कन्वर्जन करा जाता है कोल को, ऑयल को, नेचुरल गैस को। जो गवर्नमेंट है वो इसके वो चाहती है कि जो टारगेट है उसका Renewable energy का वन पचहत्तर एक वन सेवेंटी फाइव गीगावाट दो हज़ार बाईस तक, जिसमें सौ जो सौ जो हंड्रेड गीगावाट है वो सोलर से होगी, साठ जो होगी वो विंड से, दस जो होगी बायोमास से, पाँच जो होगी वो हाइड्रो से। अब जो इंस्टॉल्ड पावर जनरल कैपेसिटी है भारत के अंदर Renewable energy की, वो अप्रैल 2016 को बयालीस हज़ार आठ सौ मेगावाट थी। अब इसमें से ज़्यादातर जो है स्टेट जो है इसे लगा रही है, जिसमें थर्टी नाइन परसेंट जो है प्राइवेट सेक्टर में और थर्टी वन परसेंट जो है वो क्या कहते हैं पब्लिक सेक्टर, जिसमें से हाँ थर्टी वन परसेंट जो है प्राइवेट सेक्टर में और ये ये सेंटर और सेंटर सेंटर में जो सेंटर का होल्ड है इसमें ट्वेंटी नाइन परसेंट है। सोलर एनर्जी सबसे पहले पढ़ेंगे। इंडिया में ये, इंडिया जो है कुछ कंट्रियों में ऐसा, कुछ कंट्रियों में नेचुरली नेचुरली ब्लेस्ड है, कुछ कंट्रियों में ये ब्लेसिंग है कि वहाँ पे बहुत देर तक लॉन्ग डे और प्लेंटी ऑफ सन सनशाइन रहता है, इसके लिए इंडिया भी इसी में आता है। और दो और तरीके हैं जिससे प्रोड्यूस की जा सकती है इलेक्ट्रिसिटी, जिसमें सनलाइट से पहला है फोटोवोल्टिक इलेक्ट्रिसिटी, जिसमें हम लोग सन फोटोवोल्टिक और एक है solar thermal energy. Photovoltaic energy में हम लोग फोटोवोल्टिक सेल यूज़ करते हैं जो एब्जॉर्ब करते हैं सनलाइट, डायरेक्ट सनलाइट और जनरेट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी। लेकिन जो सोलर जो solar thermal hydro solar thermal electricity होती है, इसमें यूज़ किया जाता है जो सोलर कलेक्टर होते हैं, ये क्या कहते हैं मिरर्स किए जाते हैं सरफेस और ये फिर रिफ्लेक्ट करते हैं सनलाइट सनलाइट ऑन टू एक रिसीवर जो होता है वहाँ पे हीटअप करते हैं लिक्विड को, फिर ये हीटेड जो हीट अप करा जाता है लिक्विड को ये यूज़ किया जाता है स्टीम में और फिर इससे इलेक्ट्रिसिटी बनाई जाती है। मतलब दो प्रोसेस हैं, पहला हम पढ़ेंगे फोटोवोल्टिक इलेक्ट्रिसिटी। इसमें सोलर पैनल होता है जो अटैच कर दिया जाता है एल्युमिनियम माउंटेड सिस्टम के साथ, और इसमें फोटोवोल्ट फोटोवोल्टिक जो होते हैं सेल्स, ये एटलीस्ट दो मिनी सेमीकंडक्टर की लेयर से बना होता है, जिसमें एक पॉजिटिव लेयर होती है और एक नेगेटिव लेयर होती है। फोटोवोल्टिक सेल जो होती है जब सनलाइट में एक्सपोज की जाती है, जो फोटॉन्स जो फोटॉन्स होते हैं वो रिफ्लेक्ट कर रिफ्लेक्ट करते हैं, पास करते हैं लाइट थ्रू, इससे एब्जॉर्ब ये एब्जॉर्ब कर लिया जाता है सोलर सेल के द्वारा। और जब ये बहुत सारे प्रोटो फोटॉन्स हो जाते हैं, ये एब्जॉर्ब हो जाते हैं नेगेटिव लेयर नेगेटिव लेयर पे और of the photovoltaic cell electron जब फ्री फ्री फ्लो होते हैं from negative terminal to negative semiconductor material से, जब फ्री इलेक्ट्रॉन्स माइग्रेट करते हैं पॉजिटिव लेयर तो क्रिएट होता है वोल्टेज डिफरेंशियल। जब ये टू लेयर्स जो कनेक्ट होती हैं बाय एक्सटर्नल लोड के द्वारा और जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं flow through the circuit creating electricity. जो पावर जो पावर जनरेट होती है इसमें डीसी करंट जो होता है जनरेट होता है, जिसको कन्वर्ट कर दिया जाता है एसी में बाय यूजिंग इन्वर्टर्स। अब देखेंगे इन्वर्टर्स जो concentrate concentrated solar power solar power और या फिर सोलर पावर या फिर सोलर थर्मल टेक्नोलॉजी जो यूज़ हो रहा है सनलाइट का, जो कन्वर्ट करता है हाई टेम्परेचर हीट को, ये जो हीट होती है चैनल करी जाती है थ्रू कन्वेंशनल जनरेटर जिससे जो प्रोड्यूस करता है इलेक्ट्रिसिटी। और जो सोलर कलेक्टर होते हैं ये कैप्चर और कंसनट्रेट करते हैं लाइट, सनलाइट को हीट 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 करने में लिक्विड के, और फिर ये जो लिक्विड होता है वाटर स्टीम बनाई जाती है, फिर ये इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट की जाती है। बहुत सारे वेरिएशन हो वेरिएशन देखे जाते हैं जो कलेक्ट करते हैं और जिसमें मोस्ट कॉमनली जो है पैराबोलिक माना जाता है। पैराबोलिक जो होता है वो सबसे बेस्ट टाइप का माना जाता है, क्योंकि जो पैराबोलिक होता है उसमें सनलाइट मैक्सिमम आ सकती है, सन, हाँ, सनलाइट उसमें मैक्सिमम आ सकती सनलाइट उसमें मैक्सिमम आ सकती है, इसलिए क्या कहते हैं पैराबोलिक यूज़ किया जाता है। साथ में जो ये डायरेक्ट सनलाइट सोलर रेडिएशन जो होती है उसको ग्लास ट्यूब में कंटेन करके और फिर इसको लिक्विड में पास करा देते हैं, जिससे लिक्विड जो होता है यूज़ हीटअप होता है, हॉट स्टीम बनाई जाती है, फिर इसको क्या कहते हैं टरबाइन में घुमाया जाता है जिससे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। और इस तरीके से ये सिंथेटिक कॉयल जो है ये molten molten salt molten salt से स्टीम तैयार करते हैं। इसमें भी डीसी डीसी पहले बनता है और डीसी जो कन्वर्ट किया जाता है अल्टरनेट करंट के द्वारा। अब potential for potential of solar energy in India, India जो है पोटेंशियल उसमें 35 मिलियन वोल्ट पर स्क्वायर किलोमीटर जो है यूज़ किया जाता है फोटो फोटोवोल्टिक्स फोटो वोल्टिक और जो सोलर थर्मल एनर्जी है। इंडिया में जो सोलर एनर्जी है लगभग पाँच हज़ार ट्रिलियन किलोवाट पर ईयर जो है वो इंसिडेंट होती है और इंडिया का लैंड जो है मोस्ट जो पार्ट है वो रिसीव करता है फोर से seven kilowatt per square kilometre per day. अब ये जो टेक्नोलॉजी है सोलर थर्मल और सोलर वोल्टिक, ये कन्वर्ट कर कन्वर्जन जो किया जा रहा है सोलर रेडिएशन का इनटू हीट और एनर्जी में, ये रिफ्लेक्ट ये रिफ्लेक्ट कर रहा है, ये इफेक्टिवली हमें प्रोवाइड करता है huge scalability for the solar power in India. जो स्टेट्स जहाँ पे सोलर, जहाँ ऐसी स्टेट जहाँ पे हाई सोलर रेडिएशन है, जिसमें Rajasthan, northern Gujarat, part of Ladakh, Andhra Andhra Pradesh, Maharashtra और Madhya Pradesh. Installed capacity of India, जो करंट इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है solar solar in grid connected power में, इसमें दस हज़ार मेगावाट 2017 में थी, पर M ministry of renewable resource energy estimate करके बताई है। जो मेजर इनिशिएटिव है वो मे, जो मेजर इनिशिएटिव लिया गया है उसमें नेशनल सोलर मिशन है जो फॉर्मुलेट किया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा in the in the government ये मिशन बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके बाद जो दूसरे कुछ क्या कहते हैं, जो ये मेन फीचर है मिशन की, इसमें कि इंडिया जो है ग्लोबल लीडर है इन सोलर एनर्जी और ये मिशन जो है प्रयास करेगा कि इंस्टॉल करे सोलर ऑपरेशन कैपेसिटी जिसमें सौ सौ हंड्रेड गीगावाट जो है बाय ट्वेंटी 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 तक। सोलर इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, ये लॉन्च किया गया था जब at the COP twenty one climate change climate जो कॉप ट्वेंटी वन जो क्लाइमेट कॉन्फ्रेंस हुई थी पेरिस में ऑन थर्टी नवंबर और इस स्पेशल प्लेटफॉर्म में जो म्यूचुअल कॉरपोरेशन थे और इसमें लगभग म्यूचुअल कॉरपोरेशन में 121 सोलर रिसोर्स रिच कंट्रीज़ थे जो फुली और पार्शली पास आते हैं Tropic of Cancer Tropic of Capricorn के बीच में। ये जो अलायंस है डेडिकेट करता है कि एड्रेस करेगा special energy need of the solar solar purpose और जो international solar alliance member countries हैं इंटरनेशनल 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 एजेंसी जो है सोलर पॉलिसी और जो एप्लीकेशन ये ये फॉर्मल नेम दिया गया है सोलर इंटरनेशनल सोलर अलायंस को और इंटरनेशनल सोलर अलायंस का जो सेक्रेटेरिएट है वो सेटअप किया गया है National Institute of Solar Energy Gurgaon में, जो दिल्ली से थोड़ा दूर हरियाणा में है। इसका मेन जो ऑब्जेक्टिव है कि to force down price by driving demand इसको जो दूसरा है कि ब्रिंग करना है standardization in the solar technology solar technology में स्टैंडर्डाइजेशन लाना है और तीसरा फोस्टर करना है रिसर्च और डेवलपमेंट। प्राइम मिनिस्टर ने जो न्यू न्यू टर्म दिया था सूर्य पुत्र फॉर ऑल नेशन, जो इस ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन में आते हैं और इनवाइट किया था कि वो ज्वाइन करें अलायंस और अदर जो कंट्रीज़ हैं, जो सनशाइन कंट्रीज़ हैं। आई ई एस एस जो है ट्वेंटी फोर्टी सेवन स्टैंड करता है कि India India energy security scenario twenty forty seven में जो कैलकुलेटर है, जो लॉन्च करा है इंडिया ने और ये एक्सप्लोर करेगा potential energy scenario in India. जो ल्यूमिनेंट सोलर कंसंट्रेशन, जो लुमिनेंट सोलर कंसनट्रेटर हैं, ये एक डिवाइस है जो यूज़ करी जाएगी थिन शीट ऑफ मटेरियल जो ट्रैप करेगी सोलर रेडिएशन को ओवर the large area और before directing the energy to cell, और इस तरीके से ये थिन एज जो है मटेरियल की ये हेल्पफुल होगी। ये जो थिन शीट है मटेरियल जो टिपिकली you consist करती है, पॉलीमर एक होता है पॉलीमर जिसका नाम है पॉलीमिथाइल मिथाई एक्लाइरेट, जो ड्रॉप हो, हो जो ड्रॉप जो ड्रॉप्ड करेगी विद लुमिनिसेंट स्पीशीज़ जैसे कि ऑर्गेनिक डाइज, क्वांटम डॉट्स और रेयर अर्थ एक्सप्लोसिव।
तो ये एक टाइप का पॉलीमर है जो शीट यूज़ करी जाएगी, थिन टाइप की है। अब क्या ज़रूरत है, what is the need of L S C? जो मेन मोटिवेशन है इम्प्लीमेंट करना एल एस सी का कि वो रिप्लेस करेगा लार्ज एरिया ऑफ एक्सटेंसिव जो सोलर सेल हैं इन स्टैंडर्ड फॉर्म में, और इस तरीके से ये फाइव पैनल, ये फाइव फ्लैट प्लेट बनाएगा पीवी पैनल्स जो चीप चीपर होंगी ऑल्टरनेटिव के मुकाबले। साथ में जो रिडक्शन होगा both in the cost of module और जो सोलर पावर प्रोड्यूस्ड होगी। जो की एडवांटेज है of two typical concentrating system जिसमें एलएससी जो कलेक्ट करेगा बोथ डायरेक्ट और डिफ्यूज सोलर रेडिएशन, और ये ये ट्रैकिंग ट्रैकिंग करेगा सन सन को track tracking the sun is not required. अब जो L S L S C है ये एक्सीलेंट कैंडिडेट्स होंगे जो जो ये एल एस सी हैं जो बहुत एक्सीलेंट कैंडिडेट होंगे जो बिल्ड करेंगे इंटीग्रेटेड फोटोवोल्टिक और जो कोरियर नॉर्दर्न क्लाइमेट है। जो आइडियल एल एस सी है, जो आइडियल एल एस सी है, अब जो ब्रॉड एब्जॉर्प्शन रेंज है ये यूटिलाइज करेगा सोलर स्पेक्ट्रम एफिशिएंटली 100% जो एमिशन है लाइट की फ्रॉम एब्जॉर्बिंग लुमिनिसेंट स्पीशीज़, जो लार्ज शिफ्ट है बिटवीन एब्जॉर्प्शन और जो एमिशन है स्पेक्ट्रम का वो रिड्यूस करेगा एब्जॉर्प्शन लॉसेस और जो लॉन्ग लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी होगी। जो चैलेंजेस हैं एल एस डी, जो चैलेंजेस हैं लुमिनन लुमिनिसेंट सोलर कॉन्ट्रैक्टर, ये जो डेवलपमेंट होगा एल एस सी का, ये एम है कि ब्रेक क्रिएट करना एक वर्किंग स्ट्रक्चर जो परफॉर्म करेगा close to the theoretical maximum efficiency. दूसरा है international renewable energy international renewable energy agency. ये जो एरिना है ये लगभग 150 मेंबर नेशंस हैं जिसका हेडक्वार्टर जो है अबू धाबी में है। ये जो एरिना है इंटर गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है जो सपोर्ट करेगी कंट्रीज़ को in the transition of the sustained energy future में, और ये सर्व करेगी principal platform for international corporation. ये सेंटर ऑफ जो एक्सीलेंस है और जो रिपोजिटरी पॉलिसीज़ है, टेक्नोलॉजी हैं, नेचर रिसोर्स और जो financial knowledge on renewable energy. जो एरिना है प्रमोट करेगा wide spread absorption of the sustainable use of of all forms of renewable energy, साथ में जिसमें इंक्लूड होगा bio energy, geothermal geothermal, hydro power, ocean, solar, wind energy in the pursuit of sustainable development, energy access, energy security और low carbon energy growth, economic growth और साथ में प्रॉस्पेरिटी। जो विंड एनर्जी है, विंड एनर्जी जो है एक काइनेटिक एनर्जी है जो एसोसिएटेड होगी movement of air air atmospheric air. जो वर्ल्ड विंड टर्बाइंस हैं ये ट्रांसफॉर्म करेंगे energy into the wind into the mechanical power और ये कन, ये कन्वर्ट करेंगे electric power electric power to generate करेंगे इलेक्ट्रिक पावर को इलेक्ट्रिसिटी में। फाइव जो फाइव फाइव नेशन जो हैं जर्मनी यूएसए डेनमार्क स्पेन और इंडिया अकाउंट लगभग 80 परसेंट जो वर्ल्ड का इंस्टॉल्ड विंड एनर्जी है। तो Germany Germany USA Denmark Spain और इंडिया। विंड जो फार्म है, विंड फार्म जो ग्रुप ऑफ़ विंड टर्बाइंस होते हैं इन द सेम लोकेशन जहाँ पे प्रोडक्शन किया जाता है इलेक्ट्रिसिटी का। विंड फार्म जो है लोकेटेड होता है ऑफशोर या ऑफशोर, ऑनशोर या ऑफशोर, या फिर समुद्री किनारे या फिर जहाँ पे हवाएँ चलती हैं और हवाएँ चलती हैं बहुत तेज़ी से और वहाँ पे जैसे डेजर्ट एरिया हो गया। ऑनशोर विंड फार्म्स ऐसे हैं जो ऑपरेट करते हैं लैंड पे, जहाँ पे विंड जो होती है स्ट्रॉन्गेस्ट होती है और टर्बाइंस जो होती हैं ऑनशोर विंड फार्म्स में वो लेस एक्सपेंसिव होती हैं और ईजियर होता है सेटअप करना और मेंटेन और ऑपरेट करी जाती हैं ऑफशोर टर्बाइंस। और जो ऑफशोर टर्बाइंस होती हैं विंड टर्बाइन, ये कंस्ट्रक्शन होता है विंड विंड फार्म्स का, ये लार्ज बॉडी होती है of water to generate electricity, जिसमें ऑफशोर विंड फार्म जो है बहुत ही मोर एक्सपेंसिव होती हैं then onshore wind turbines, क्योंकि जो ऑफशोर होती हैं वो लगभग वाटर बॉडीज़ में लगाई जाती हैं। और जो वर्किंग होता है, वर्किंग होती है वह टर्बाइन की, इसमें जो विंड टर्बाइंस होती हैं ये कन्वर्ट करती हैं काइनेटिक एनर्जी को in the wind form mechanical energy, और ये मैकेनिकल पावर जो है यूज़ करी जाती है स्पेसिफिक टास्क के लिए, चाहे वो ग्राइंडिंग ग्रेन के लिए हो, चाहे पंपिंग वाटर। और ये जनरेट और जनरेटर जो कन्वर्ट करता है मैकेनिकल पावर को इलेक्ट्रिसिटी में। जो ज़्यादातर टर्बाइंस हैं ये थ्री एरोडायनामिकली डिज़ाइंड ब्लेड होती हैं, तीन ब्लेड्स होती हैं जो घूमती हैं, इससे एक मैकेनिकल एनर्जी क्रिएट होती है और फिर एक इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करी जाती है। ये जो एनर्जी है विंड की वो टर्न करी जाती है three propeller like blade around the rotator जो कनेक्टेड होती है मेन शाफ्ट से, और ये जो स्पिन जो होती है जनरेटर की वो क्रिएट करती है इलेक्ट्रिसिटी। जब विंड टर्बाइन माउंटेड होती है ऑन the on tower जो कैप्चर करता है मोस्ट एनर्जी, और जिस जब हंड्रेड फीट जब हंड्रेड फीट या ज़्यादा अबव ग्राउंड पर रखी जाती है। ये सभी जो होती हैं एडवांटेज फॉर फास्टर और लेस टर्बाइन विंड। जो तीन मेन वेरिएबल डिटरमाइंड डिटरमाइन कर तीन वेरिएबल्स हैं जो डिटरमाइन करते हैं कि how much electricity turbine can produce. सबसे पहले है विंड स्पीड। विंड की स्पीड कितनी है, अगर ज़्यादा स्ट्रॉन्गर विंड होगी तो प्रोड्यूस मोर एनर्जी, और विंड टर्बाइन जो है कि जनरेट करेगी energy at the speed of four से फोर्टी फाइव मीटर पर सेकेंड। लेकिन दूसरा है ब्लेड रेडियस। अगर ब्लेड की रेडियस जो है लार्जर होगी, जितना ज़्यादा ब्लेड की स्पीड ब्लेड का रेडियस लार्जर होगा More energy produce. Doubling the blade radius, अगर डबल कर देंगे रेडियस को can four times more energy, four times ज़्यादा एनर्जी मिलेगी। जो एयर डेंसिटी होती है, हैवियर एयर एक्सर्ट होगा तो मोर लिफ्ट होगा रोटेटर का, और एयर डेंसिटी जो होती वो बहुत ज़्यादा हाई एल्टीट्यूड या टेम्परेचर जहाँ पे प्रेशर होता है, हाई एल्टीट्यूड पे जो लोकेशन होंगी वहाँ पे लो प्रेशर होगा एयर का, इसलिए वहाँ पे लाइट एयर चलेगी और ये लेस प्रोडक्टिव होगी टरबाइन लोकेशन के लिए। और जिसमें जब क्या कहते हैं जो डेंस हैवी एयर होगी नियर the C level, जिससे क्या होगा कन्वर्ट ये ड्राइव करेगा रोटेटर फास्टर और इससे क्या होगा रिलेटिवली मोर एनर्जी क्रिएट होगी। Two types of wind turbine बताई जा रही है, जिसमें हॉरिजॉन्टल हॉरिजॉन्टल एक्सिस डिज़ाइन जो होती हैं जिसमें टू और थ्री ब्लेड्स होती हैं जो इन स्पिन में लगी होती हैं, वो अनवाइंड होती हैं टावर में। और जो हॉरिजॉन्टल एयर जो हॉरिजॉन्टल एयर जो जो हॉरिजॉन्टल एक्सिस मशीन होती है, ये ब्लेड्स जो होती है रोटेट करती हैं on the axis parallel to the ground, parallel to the ground. और जो दूसरी टाइप की जो दूसरे टाइप की होता है उसे वर्टिकल एक्सिस टर्बाइन कहते हैं, जो वर्टिकल ब्लेड्स होती हैं और रोटेट करता है on off the out of the wind. जो वर्टिकल एक्सिस टर्बाइन होता है ये इसकी जो ब्लेड होती है रोटेट करती है on axis perpendicular to the ground. Drag type turbine होती है जो टर्न करती है रिलेटिवली स्लोली, बट यील्ड जो है इसकी हाई टॉर्क, टॉर्क जो होता है घुमाने, टॉर्क जो होती है घुमाने की क्षमता, और जो यूज़ करी जाती है ग्राइंडिंग, ग्राइंडिंग ग्रेन पिसाई में यूज़ करी जा सकती है, या फिर पंपिंग वाटर, वाटर पंपिंग में, या फिर और बहुत सारे मैनी अदर टास्क। बट लेकिन जो स्लो रोटेटर स्पीड होता है not optimal for generating of electricity, जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट नहीं कर सकता। वर्टिकल एक्सिस टर्बाइन जो होते हैं do not take advantage of higher speed at higher elevation above the ground. इस तरीके से जो हॉरिजॉन्टल टर्बाइन है जैसे इस्तेमाल करते हैं। अब जो पोटेंशियल है wind energy in India, Bharat में पोटेंशियल क्या है, कितनी क्षमता है, तो इसके लिए national institute of wind energy जो है रिसेंटली लॉन्च किया गया है। विंड एनर्जी जो रिसोर्स मैप है भारत में लगभग 100 metre above ground level AGL AGL above ground level जो है online geographic information system G G I S G I S geographic information system जो है वो यूज़ करेगा। जो विंड एनर्जी है पोटेंशियल ये हमारे भारत, ये हमारे कंट्री में 100 metre AGL above ground level over 102 gigawatt है। गुजरात जो मैक्सिमम पोटेंशियल है, उसके बाद कर्नाटका, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश और उसके बाद according to the road map wind energy जो है वो साठ हज़ार मेगावाट जो है वो बाय ट्वेंटी ट्वेंटी और कहते हैं दो सौ गीगावाट जो है 2022। तो हमारे पास दो विंड एनर्जी टारगेट हैं, एक तो 60 गीगावाट है जो 2022 तक पूरा करना है और दूसरा 200 गीगावाट है जो 2022 तक पूरा करना है। जो कैपेसिटी इंस्टॉल्ड है जिसमें तमिलनाडु में 7200 मेगावाट है, महाराष्ट्र में 4000, कर्नाटका में 2700, राजस्थान में 2700। अब जो आंध्र प्रदेश और मध्य प्रदेश हैं, केरला, इनमें माइनर प्लेयर्स हैं जो इंस्टॉल कर रहे हैं कैपेसिटी ऑफ लेस देन 1000 में। जो national offshore wind energy policy 2015 है, जो नेशनल जो national offshore wind energy policy 2015 है, इसमें इसमें जो ministry of new and renewable energy है उसने ऑथराइज़ किया है कि नोडल मिनिस्ट्री होगी for for use offshore areas जहाँ पे within the E E Z exclusive economic zones होंगे ऑफ the country. जो national institute of wind energy है ये ऑथराइज करेगी, नोडल एजेंसी है जो for development of offshore wind energy in the country, और ये कैरी आउट करेगी allocation of offshore wind energy blocks, जो कोऑर्डिनेशन और जो अलाइड फोर्सेस जो अलाइड फंक्शन करेंगे विद रिलेटेड मिनिस्ट्रीज और एजेंसी। ये प्रूफ कर रहा है कि जो वे है फॉर the offshore और जो विंड एनर्जी डेवलपमेंट है जिसमें इंक्लूड किया गया है setting up offshore wind power project और जो रिसर्च है और जो डेवलपमेंट है एक्टिविटीज़ का इन वाटर्स इन और एडजेसेंट टू the country, और ये up to the up to the seaward distance of 200 miles, 200 natural miles from the base line, और इस तरीके से इसका यूज़ किया जा रहा है। और उसके बाद हमारे पास टॉपिक है कि जो पॉलिसी है वो जो पॉलिसी है will provide level playing field to all the investor जो बेनिफिशियली बेनिफिशरी होगी डोमेस्टिक और इंटरनेशनल। जो नेशनल विंड एनर्जी मिशन है प्रपोज किया गया, इसका इनिशिएटिव जो प्रोसेस है वो इंस्टेब्लिश करेगा national national wind energy mission, और ये स्टार्टअप किया गया mission with the help of पहला अचीव करना है target, achieving the target of twelfth plan और जो एनर्जी जनरेशन है from renewable energy as a set of N A P C C, जो बाइंड जो एड्रेसिंग करना है जो इशू और जो चैलेंजेस हैं विंड सेक्टर वो फेस कर रहे हैं बहुत सारे, जो प्रिसाइज रिसोर्स असेसमेंट हैं, इफेक्टिवली जो ग्रिड इंटीग्रेशन है, जो इम्प्रूवमेंट हो रहा है टेक्नोलॉजी में, और जो मैन्युफैक्चरिंग है base manufacturing base to maintain the its comparative advantage in the wind. Hydro power, hydro power जो है हाइड्रोलिटिक पावर जो है ये कैप्चर करता है व्हेन वाटर जो फ्लो होता है down from the high level to the lower level, और ये यूज़ किया जाता है it to turn the turbine.
ये कन्वर्ट करता है, ये कन्वर्ट करता है काइनेटिक एनर्जी जो है वाटर की इनटू मैकेनिकल एनर्जी जो ड्राइव करता है जनरेटर। हाइड्रो पावर जो है वो cheapest cleanest source of energy है, बट लेकिन जो बहुत सारी इन्वायरमेंटल और जो सोशल इश्यूज़ हैं वो एसोसिएटेड हैं बिग डैम से, चाहे प्रोजेक्ट वो टेहरी का हो, चाहे नर्मदा हो, चाहे स्मॉल हाइड्रो पावर जो फ्री फ्रॉम these problem जो type of hydro power station. बहुत ती, तीन टाइप के हाइड्रो पावर स्टेशन होते हैं जो फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करते हैं, इम्पाउंड इम्प्रूवमेंट, डाइवर्जन और lumped stages. Some of the hydro power plants जो हैं यूज़ कर सकते हैं डैम और कुछ नहीं यूज़ कर सकते हैं। इम्पॉर्टेंट इम्पाउंड इम्पाउंडमेंट जो most common type of hydro electric power plants हैं इन अराउंड इम्पाउंडेड फैसिलिटी। जो इम्पाउंडेड फैसिलिटी है टिपिकली ये large hydro power dam hydro power system है जो यूज़ करते हैं डैम को स्टोर करें रिवर वाटर इन रिजर्वायर, जो वाटर रिलीज होता है from the reservoir flow through the turbine और स्पिनिंग विच विच जो है यूज़ किया सकता है turn activities in activities in generated to produce electricity. Diversion, diversion जो है ये sometime called run off river facility, ये जो चैनल है portion of the rich rich portion of the river through the canal और the peacock जो क्या कहते हैं फ्लो कर सकता है, flow through the turbine spinning it, और जिसके बदले में ये टर्न कर सकता है in an advantage of the general of the generator to produce electricity, it may be required to use dam. अब जो डाइवर्जन देखने को मिलता है कि कुछ बार हम जब रन ऑफ रन ऑफ होता है रिवर्स का फैसिलिटी फैसिलिटीज़ होती हैं तो चैनल जो पोर्शन होता है रिवर का वो कैनल कैनाल या फिर पेन स्टॉक ये जो होते हैं फ्लो ऑफ जो टरबाइन होती है स्पिनिंग वो भी क्या कहते हैं जनरेट करती है इलेक्ट्रिसिटी और इससे not require use of dam. जो पंप्ड स्टोरेज है, पंप्ड स्टोरेज जो लाइक बैटरी होती है उसी तरीके से स्टोरिंग जो होती है electricity generated by the other power sources जैसे कि वाटर सोलर हो गया, विंड हो गया, न्यूक्लियर हो गया या फिर अदर टाइप के जो सोर्सेज होते हैं वो बहुत यूज़फुल होते हैं। और वेन जब क्या कहते हैं डिमांड होती है इलेक्ट्रिसिटी की वो लो लो हो जाती है तब पंप यूज़ करते हैं। Storage facility store energy by pumping water from a lower reserve to upper reserve, जो लो सर्फ लो रिजर्व से ऊपर हम पानी पंप अप कर देते हैं अपर रिजर्व में। और जब ड्यूरिंग जब during the period of high electrical demand, जब ज़्यादा इलेक्ट्रिकल डिमांड होती है तब हम जो वाटर रिलीज़ कर देते हैं फ्रॉम हाई टू लो और इस तरीके से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है पंप से। Small hydro power station small hydro power ये जो स्मॉल हाइड्रो पावर है, ये एनी हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट जो जहाँ पे installed capacity less than 25 megawatt है और मोस्ट जो है रन ऑफ़ रिवर जो है, ये जहाँ पे डैम जो बैराज होता है कोई स्मॉल होता है। और ये क्या कहते हैं लिटिल और नो वाटर is stored यहाँ पे लगभग पानी ना के बराबर स्टोर किया जाता है। लेकिन यहाँ पे जहाँ पे रिवर रन ऑफ़ रिवर होता है इंस्टॉलेशन यहाँ पे do not have same kind of adverse effect on इस लोकल एनवायरनमेंट और large scale hydro project small जो हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट हैं, ये सर्व करते हैं एनर्जी नीड एनर्जी नीड और रिमोट रूरल एरियाज़ और इंडिपेंडेंटली इंडिया और चाइना जो स्मॉल प्लेयर हैं स्मॉल हाइड्रो पावर सेक्टर के लिए होल्ड करते हैं high high number of install project small hydro power potential in India अब जो एस्टिमेशन है फाइव पॉइंट फोर फाइव चार हज़ार पाँच सौ पंद्रह साइट जो है स्मॉल हाइड्रो की वो है आइडेंटिफाई करी गई हैं फॉर पोटेंशियल अराउंड उन्नीस हज़ार सात सौ पचास मेगावाट। जो रिवर बेस्ड प्रोजेक्ट है हिमालयाज में स्टेट में इरिगेशन कैनाल जो है वो अदर स्टेट में मैसिव पोटेंशियल है, इनके अंदर डेवलप करना है small hydro power project. According twelfth five year जो ट्वेल्थ फाइव ईयर प्लान था टारगेट कैपेसिटी जो थी स्मॉल हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट की वो two point one G B G gigawatt थी और 2011 और 2017 का प्लान जो था। Ministry of ministry of new and renewable energy जो है वो इनकरेज करेगी कि डेवलप करे small hydro hydro project in both the public और प्राइवेट सेक्टर में, जिसका एम होगा कि वो एक्सप्लॉइट करें एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट जो करंट पोटेंशियल है in the next ten years के अंदर। जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है, जो क्यूमुलेटिव इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है स्मॉल हाइड्रो प्रोजेक्ट की, वो लगभग तीन हज़ार सात सौ छब्बीस मेगावाट होगी। Ocean thermal energy ocean thermal energy जो है, जहाँ जब large amount of solar energy store हो जाती है इन ओशंस में और, और सीज में ऑन एवरेज साठ मिलियन स्क्वायर किलोमीटर जो है वो ट्रॉपिकल सी एब्जॉर्ब करेगी solar radiation equivalent to heat to the heat content जो कि 245 बिलियन बैरल ऑफ़ ऑयल के होगा। जो प्रोसेस है हार्स करना ये energy is called O T E C ocean thermal energy conversion और ये यूज़ करेगा टेम्परेचर डिफरेंस जो होता है बिटवीन सरफेस ऑफ़ ओशन और जो डेप्थ में होता है of about one thousand metre जो ऑपरेट करेगा हीट इंजन को और ये जो है प्रोड्यूस करेगा इलेक्ट्रिक पावर। तो इस तरीके से ओशन वाली एनर्जी जो है बहुत यूज़फुल हो सकती है हमारे लिए। Wave wind energy wind energy जो है रिजल्ट करेगी फ्रॉम इंटर इंटरेक्शन जब wind with the surface of sea और ये रिप्रेजेंट करेगा।
Transfer of energy from the wind of the sea, जो पहली बार फर्स्ट वेव एनर्जी प्रोजेक्ट जो है इंस्टॉल किया गया था 150 मिलियन वोट का, setup at Vizhinjam near Trivandrum में। तो टाइडल एनर्जी जो जो एनर्जी एक्सट्रैक्ट करी जाती है टाइड से, जो क्रिएट करती है सोलर, जो क्रिएट करती है रिजर्वायर और बेसिन बिहाइंड the barrage, या फिर जहाँ पे पासिंग हो, पास कर सकती हैं टाइडल वाटर्स, और इससे क्या होता है टर, टरबाइन जो होती है बैराज में वो जनरेट करता है इलेक्ट्रिसिटी। जो major tidal wave power project हैं जिसकी कॉस्ट लगभग पाँच हज़ार करोड़ है और प्रपोज किया गया वो सेटअप किया जाएगा हंथल क्रीक जो है gulf of Kutch in Gujarat. Biomass, biomass जो Renewable energy सोर्स है ड्राइव करता है from the car carbonaceous waste of various human या फिर नेचुरल एक्टिविटी, ये ड्राइव करता है न्यूमरस सोर्स इंक्लूडिंग जैसे बाय प्रोडक्ट या फिर timber industry, agriculture crop crops या फिर ग्रेसी या फिर वुडी प्लांट जो रेसिड्यू होता है एनिमल एग्रीकल्चर का, फॉर फॉरेस्ट्री या फिर रिच ऑयल एल्गी या फिर अदर या फिर ऑर्गेनिक कंपोनेंट जो होते हैं म्यूनसिपल या फिर इंडस्ट्रियल वेस्ट। जो बायोमास होता है ये गुड सब्सटीट्यूट हो सकता है कन्वेंशनल एनर्जी फ्यूल का, जो हीट हीटिंग और एनर्जी जनरेटिंग प्रोसेस। जो बर्निंग बायोमास रिलीज करता है about same amount of carbon dioxide जब वो बर्न होता है फॉसिल फ्यूल के तरीके से, जो फॉसिल फ्यूल रिलीज करता है कार्बन डाइऑक्साइड जो कैप्चरिंग the photosynthesis, और ये जो मैसिव ईयर्स में जो कहते हैं बायोमास होता है अदर हैंड रिलीज करता है कार्बन डाइऑक्साइड जो लार्जली बैलेंस करता है carbon dioxide capture in its in its own growth. जो बायोमास है does not add carbon dioxide to the atmosphere, ये ऐड नहीं करता है कार्बन डाइऑक्साइड एटमॉस्फेयर में as as it absorb the same amount of the carbon in growing as its release when it is when when consumed as a fuel. जो केमिकल प्रोसेस हैं जैसे गैसिफिकेशन हो गया या फिर कंबशन या फिर पायरोलिसिस हो गया जो कन्वर्ट करता है बायोमास को यूज़फुल प्रोडक्ट्स में। कंबशन जो होता है वो मोस्ट कॉमन होता है इसमें, लेकिन जो इस जितनी भी टेक्नोलॉजीज़ हैं मेंशन प्रोड्यूस करती हैं स्मॉल कैलोरिक एंड प्रोडक्ट, और ये मिक्सचर होती है बाय प्रोडक्ट जो प्रोसेसिंग करती हैं। Method is selected on the basis of nature and origin of the feedstock, और ये जो फिजियो जो फिजियो केमिकल स्टेट और या फिर एप्लीकेशन स्पेक्ट्रम फ्यूल प्रोडक्ट्स जो होते हैं ड्राइव करते हैं। फिर है एनारोबिक एनएरोबिक डेजिटेशन या फिर बायोमिथाइथेशन मेथड। बायोमिथाइल मिथानेशन या फिर मिथेनोजेनेसिस जो होता है साइंटिफिक प्रोसेस होता है जहाँ पे एनारोबिक जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होता है एनारोबिक इन्वायरमेंट में वो डिकम्पोज करता है, बायोडिग्रेडेबल मैटर जो होता है प्रोड्यूस प्रोड्यूस किया जाता है इसमें।
और ये जो मीथेन रिच बायोमास होते हैं वो एफ्लोसेंट होते हैं, थ्री फंक्शन होते हैं जो टेक सिक्वेंशली इसमें हाइड्रोलिसिस पहले होती है, फिर उसके बाद एसिडो एसिडोनोजेनेसिस करते हैं, फिर मेथानोजेनेसिस करते हैं। कंबशन इंसिनरेशन ये जो प्रोसेस है जहाँ पे वेस्ट डायरेक्टली जो होता है बर्न किया जाता है in the presence of excess at high temperature और क्या कहते हैं जिसमें लिबरेट होती है हीट एनर्जी, इनर्ट गैसेस और एशेस। जो कंबशन कंबशन है जो कंबशन है वो रिजल्ट इन ट्रांसफ़र 65 से 80 परसेंट जो हीट कंटेंट होता है ऑर्गेनिक मैटर का टू हॉट एयर और स्टीम और हॉट वाटर। जो स्टीम जनरेटेड जो स्टीम जनरेट होती है इन टर्न जो यूटिलाइज जो यूज़ की जाती है steam turbine of the generator. Pyrolysis या गैसिफिकेशन, पायरोलिसिस जो प्रोसेस है वो केमिकल डिकम्पोजिशन होता है ऑर्गेनिक मैटर का, जिसमें लगभग जो हीट होती है वो ब्रॉट लाई जाती है। ये जो प्रोसेस होता है जिसमें ऑर्गेनिक मटेरियल जो हीट किया जाता है in the absence of air और जो अनटिल जब तक कि मॉलिक्यूल्स थर्मली ब्रेक डाउन नहीं हो जाते, इस प्रोसेस को कहते हैं कंप्राइजिंग स्मॉलर मॉलिक्यूल, इसे सिन गैस भी कहते हैं। गैसिफिकेशन जो है बहुत take place as a result of partial combustion of organic material जो in the presence of restricted quantity of oxygen जो गैस प्रोड्यूस होती है उसको प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। और जो गैस प्रोड्यूस्ड होती है पायरोलिसिस के दौरान इसमें कार्बन मोनोऑक्साइड 25 परसेंट, हाइड्रोजन और हाइड्रोकार्बन 15 परसेंट, कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है और जो नाइट्रोजन वो साठ परसेंट होती है। नेक्स्ट स्टेप जो होता है वो क्लीन क्लीन इन सिन गैस या फिर प्रोड्यूसर गैस। गैस जो बर्न होती है इंटरनल कंबशन इंजन जनरेटर में सेटअप की जाती है टरबाइन टू प्रोड्यूस इलेक्ट्रिसिटी। अब सिक्स प्रोसेस है जिसे कहते हैं को जनरेशन। को जनरेशन ये प्रोड्यूस की जाती है टू फॉर्म ऑफ एनर्जी जब फ्रॉम वन फ्यूल, एक फ्यूल से दो या दो से अधिक जब फ्यूल निकाले जाते हैं और ये जो एनर्जी है one of the form of energy must always be heat और जो अदर में भी इलेक्ट्रिसिटी और मैकेनिकल एनर्जी। जो कन्वेंशनल पावर प्लांट्स हैं ये बर्न करते हैं बॉयलर्स को जो जनरेट करती है हाई प्रेशर स्टीम और ये जो स्टीम होती है यूज़ करी जाती है ड्राइव टरबाइन जो टर्न टर्न करता है ड्राइव ड्राइव करता है ऑल्टरनेटर को थ्रू ए स्टीम टरबाइन जो प्रोड्यूस करता है इलेक्ट्रिक पावर। जो एग्जॉस्ट स्टीम होती है यूजली कंडेंस होती कंडेंस करती है वाटर को जो goes back to the boiler. जो लो प्रेशर स्टीम है वो लार्ज क्वांटम ऑफ हीट जो लॉस्ट हो रही थी in the process of condensing, जो एफिशिएंसी है वो कन्वेंशनल पावर प्लांट की वो लगभग 35 परसेंट है। और जो को जनरेशन को जनरेशन प्लांट होते हैं लो प्रेशर ऑलमोस्ट स्टीम कमिंग हमेशा आउट होती रहती है। Of the turbine is not condense लेकिन बट ये जो हीटिंग पर्पस के लिए जो फैक्ट्रीज में हाउस हाउसेज या other high efficiency range 75 to 90 percent can be reach जो को जनरेशन होते हैं, ये मीट करते हैं बोथ पावर और हीट नीड जो होती है। अदर एडवांटेज जैसे कि in the form of significant in the in the form of significant cost saving for the plant और जो रिडक्शन होता है in energy of the pollutant due to the reduced fuel combustion. जो कंजर्वेटिव एस्टिमेट है, जो पोटेंशियल पावर है जनरेशन की, वो को जनरेशन जो भारत में है लगभग मोर देन बीस हज़ार मेगावाट। इंडिया जो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है sugar in the country bagasse based co generation जो है वो प्रमोट करता है और जो पोटेंशियल है को जनरेशन का वो लाई करता है फैसिलिटी जहाँ पे जॉइंट रिक्वायरमेंट होती है हीट और हीट और इलेक्ट्रिसिटी। प्राइमरी शुगर प्राइमरीली जो शुगर और जो मिल रिच राइस मिल हैं, जो डिस्टिलरीज हैं, पेट्रोकेमिकल सेक्टर और जो इंडस्ट्रीज़ जैसे कि fertiliser, steel, chemical, cement, pulp और पेपर और एल्युमिनियम की होती हैं। जो पोटेंशियल है भारत में बायोमास एनर्जी का वो मोस्ट इंपॉर्टेंट सोर्स है। एनर्जी प्रोड्यूसिंग लगभग बत्तीस percent of the total energy जो उसको ज़रूरत होती है भारत में। मोर देन सेवेंटी परसेंट जो इंडियन पॉपुलेशन है वो डिपेंड करती है इस एनर्जी पे। और जो करंट अवेलेबिलिटी है बायोमास की वो लगभग एस्टिमेट करी जा रही है अबाउट 450 से 500 मिलियन टन एनुअली और जो ट्रांसलेट कर रहा है to a potential of around अट्ठारह हज़ार मिलियन वॉट एडिशन पाँच हज़ार जो मिलियन वॉट है वो एडिशनल पावर है जो जनरेट करी जा रही है थ्रू बैगीज जो यूज़ बेस्ड होगा कोजरेशन इन द कंट्री 550 शुगर मिल्स अट्रैक्ट करेगा लगभग 500 अट्रैक्ट करेगा लगभग 600 रुपीज़ करोड़ इन्वेस्टमेंट एनुअली और ये क्रिएट करेगी rural employment of more than 100 million man per day और जिसमें क्या कहते हैं पाँच हज़ार मिलियन यूनिट जो होगी इलेक्ट्रिसिटी की प्रोड्यूस होगी। इंस्टॉल्ड कैपेसिटी जो है इंडिया में अप्रॉक्सीमेटली मतलब तीन सौ बायोमास हैं। बायोमास पावर और कोजनरेशन प्रोजेक्ट है जो एग्रीगेट करेंगे लगभग तीन हज़ार सात सौ मिलियन वोल्ट जो इंस्टॉल करी जाएगी कंट्री में for feeding power to grid और ये थर्टी बायोमास पावर प्रोजेक्ट्स जो होंगे एग्रीगेट करेंगे लगभग तीन हज़ार पाँच सौ मिलियन वोल्ट और ये under different stage of implementation Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Karnataka, Maharashtra, Uttar Pradesh जो लीडिंग स्टेट हैं implementation of bagasse cooperation project biomass power project जो है आंध्र प्रदेश में, छत्तीसगढ़ में, महाराष्ट्र में, मध्य प्रदेश में, गुजरात में और जो तमिलनाडु में ये टेक लीडरशिप पोजीशन गवर्नमेंट जो है प्लस टू मीट करेगी twenty percent of the country diesel requirement by twenty twenty जो यूजिंग बायोडीजल पोटेंशियल जो है सोर्सेज का बायोडीजल प्रोडक्शन का वो have been identified in wild wild plant जैसे कि जेट्रोपा कार्कस नीम महुआ Karanj Simaroba. Several जो इंसेंटिव है स्कीम जो क्या कहते हैं इंट्रोड्यूस करेगी to rehabilitate waste land through the cultivation of the jatropha. Jatropha जो बहुत इंपॉर्टेंट प्लांट है एनर्जी के लिए, उसको यूटिलाइज कर सकते हैं। और सेंटर फाइनेंस जो असिस्टेंस है वो प्रोवाइड करी जाएगी ministry of new and renewable energy जो क्या कहते हैं कैपिटल सब्सिडी और फाइनेंशियल जो इंसेंटिव है biomass energy project in India. Waste to energy, waste जो है उससे एनर्जी कैसे क्रिएट चाहिए। टुडे का जो इरा है वो इंक्रीजिंग जो क्वांटिटी है वेस्ट की, उससे अर्बनाइजेशन से जो आ रही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन और जो चेंज हो रहा है लाइफ पैटर्न जो हार्मफुल है एनवायरनमेंट के लिए, रिसेंट रिसेंट जो डेवलपमेंट हो रहा है टेक्नोलॉजी का वो हेल्प करेगा जो रिड्यूस करा जाए अमाउंट ऑफ वेस्ट और जो इसे डिस्पोज किया जाए, सेफ डिस्पोजल हो सके जो जनरेट करे electricity from it. Waste to energy जो है पोटेंशियली डाइवर्ट करेगा वेस्ट फ्रॉम लैंडफिल्स और जो generate clean water clean power without emission of harmful green house gas, ये सिग्निफिकेंट रिड्यूस करेगा जो वॉल्यूम ऑफ वेस्ट है और जो नीड है वो डिस्पोज करेगी जो जनरेट करेगी पावर पायरोलिसिस या फिर गैसिफिकेशन। जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं ये कॉमन इंसिनरेशन और बायोमिथेशन हो सकती हैं। जो पोटेंशियली है, जो पोटेंशियल है वेस्ट टू एनर्जी का, इसमें लगभग एस्टिमेट किया जा रहा है लगभग 225 मिलियन वाट जो है वो ऑल सीवेज और about 1460 million watt from municipal solid waste से इंडिया में तैयार किया जाएगा, जो लगभग 1700 मिलियन वोट पावर तैयार कर सकता है। लेकिन जो करंट पोटेंशियल है लगभग तेरह हज़ार तेरह सौ मिलियन वोल्ट जो पावर है फ्रॉम इंडस्ट्रियल वेस्ट, ये प्रोजेक्ट टू इंक्रीज लगभग 2000 मिलियन वाट बाय 2017। जो टोटल इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है ग्रिड इंटरेक्टिव पावर जो वेस्ट से एनर्जी क्रिएट कर रहे हैं वो लगभग 99.08 मिलियन वोट है ऑफ ग्रिड पावर की और लगभग 115.07 मिलियन वोल्ट ग्रिड पावर बन सकती है। अब जो ministry of new renewable energy है ये एक्टिवली प्रमोट करेगी क्या कहते हैं generation of generation of energy from waste by providing incentive and subsidy on project. Major constraint जो है faced by Indian waste to energy sector, पहला है चॉइस ऑफ टेक्नोलॉजी, किस टाइप की टेक्नोलॉजी यूज़ किया जा रही है। जो वेस्ट टू एनर्जी है ये एक टाइप का कॉन्सेप्ट जो इंडिया में है और इसके लिए क्या कहते हैं कॉमर्शियल जो टेक्नोलॉजी है वो अर्बन अर्बन जो वेस्ट हो रहा है उसके लिए ज़रूरी है और इम्पोर्ट करी जा सकती है। हाई कॉस्ट जो हो, जो हाई कॉस्ट है, जो कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है specially based on the biomethane technology, वो काफ़ी हाई कॉस्ट है। इसके लिए क्या कहते हैं इक्विपमेंट चाहिए होंगे। इम्प्रूव इम्प्रॉपर सेग्रीगेशन, अभी भी इंडिया में जो सेपरेट सेपरेशन वेस्ट स्ट्रीम है ये अभी भी लो है। इसके लिए हमें ऐसे मेथड ढूँढने होंगे जो municipal solid municipal solid waste rule 2000 में बाय म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन या फिर लोकल बॉडीज़ जो ऑर्गेनिक वेस्ट है वो मिक्स किया जाएगा अदर वेस्ट के साथ और उसके बाद ऑपरेशन जो होगा वेस्ट टू एनर्जी टेक्निक वो हिंडर करेगा लैक ऑफ स्मूथनेस जो अटेम्प्ट हो रहे हैं, जो शॉर्ट लिव्ड। फिर है lack of public lack of policy support. अभी भी कंड्यूसिव पॉलिसी जो है गाइडलाइन स्टेट गवर्नमेंट के साथ नहीं हो पा रही हैं। जो अलॉटमेंट है लैंड का जो सप्लाई हो रही है गार्बेज और पावर परचेज और एलिवेशन फैसिलिटी। फिर है जियोथर्मल एनर्जी। जियोथर्मल एनर्जी जो है जनरेशन वो हार्म करती हार्सनिंग द जियोथर्मल एनर्जी, जहाँ पे वास्ट रिजर्वायर होते हैं हीट के stored in the earth inner core. Earth के इनर कोर में जो हॉट और मॉल्टन लावा है उसकी वजह से जो क्या कहते हैं पान, पानी होता है वो स्टीम के फॉर्म में कहते हैं नेचुरली रेडियो एक्टिव मटेरियल जैसे कि यूरेनियम और potassium. How it is captured, जो जियोथर्मल सिस्टम है ये फाउंड होता है इन द रीजन जहाँ पे नॉर्मल या slightly above normal geothermal radiant होते हैं। और क्या कहते हैं ये जो ग्रेजुअल चेंज होता है टेम्परेचर में उसे जियोथर्मल रेडिएशन और इसमें इंक्रीज होता है टेम्परेचर जो डेप्थ में अर्थ क्रस्ट या एवरेज जियोथर्मल इंसिडेंट जो होता है टू पॉइंट फाइव और three degree Celsius पर हंड्रेड मीटर पे देख, देखा जाता है। स्पेशली ऐसे रीजन में अराउंड जहाँ पे मार्जिन हो जियोथर्मल ग्रेडियंट जो होता है ये significantly higher than the average value. जो मोस्ट कॉमन करंट वो अभी कैप्चर कर रहा है energy from the geothermal source, इसमें ट्रैप टैप करेगा नेचुरल अकरिंग जो है जियो हाइड्रोथर्मल कन्वेंशन जो है इनका यूज़ किया जाएगा। और जो हीट कर रहा है वाटर को फोर्स टू सरफेस, ये हीट हीट जो वाटर है इसको सरफेस तक लाया जाएगा, उसके बाद इसको कैप्चर किया जाएगा स्टीम को, उसके बाद यूज़ किया जाएगा ड्राइव इलेक्ट्रिकल एनर्जी। जो पोटेंशियल है भारत में अभी जो प्रोड्यूस करने का वो लगभग दस हज़ार छः सौ मेगावाट है पावर फ्रॉम जियोथर्मल सोर्स। और ऑल्दो इंडिया जो है अभी अमंग अर्लीस्ट कंट्री जो बिगिन करेगा जियोथर्मल जियोथर्मल प्रोजेक्ट लगभग 1970 में, एट प्रेजेंट लगभग नो ऑपरेशनल जियोथर्मल, अभी कोई ऑपरेशनल जियोथर्मल अभी कोई ऑपरेशनल जियोथर्मल प्लांट प्लांट नहीं है भारत में। 340 हॉट स्प्रिंग जो आइडेंटिफाई करी गई अक्रॉस इंडिया और ये ग्रुप टुगेदर लगभग टर्म लगभग डिफरेंट जियोथर्मल प्रोविंसेस जो हैं based on their based on their occurrence specific जो जियो टेक्टोनिक रीजन्स हैं, जो जियोलॉजिकल स्ट्रक्चरल रीजन जो हैं, जो सोर्स हैं इन ओरोजेनिक बेल्ट रीजन में, और जो स्ट्रक्चर ग्रेबन्स हैं, डीप फॉल्ट जोन्स हैं, एक्टिव वॉल्केनिक रीजन्स हैं, इनमें ये क्रिएट की जा सकती है। अब जो और ओरोजेनिक रीजन्स हैं, हिमालयन जो थर्मल प्रोविंस हैं, नागा लुसाई जो थर्मल प्रोविंस है, Andaman Nicobar island thermal province, जो नॉन ऑर्गेनिक रीजन्स हैं जिसमें कैम्ब्रे गैबन गार्बन है, नॉन नर्मदा टैपी ग्रेबन है, वेस्ट कोस्ट है, दामोदर वैली, महानदी, गोदावरी रिवर। और जो पोटेंशियल साइट है पुंगा वैली जम्मू कश्मीर में, ताता टाटा पानी छत्तीसगढ़ में, गोदावरी बेसिन मणिकरण हिमाचल प्रदेश में, बाक्रेश्वर वेस्ट बंगाल में, तुवा गुजरात में, उनई महाराष्ट्र में, जलगांव महाराष्ट्र में। जो रिसेंट डेवलपमेंट हैं 2013 में इंडिया का फर्स्ट जियोथर्मल जो पावर प्लांट है वो कहते हैं अनाउंस किया गया था कि वो सेटअप किया जाएगा छत्तीसगढ़ में। जो प्लांट है अभी सेटअप किया गया है Tatapani in the Balrampur district. और जो सैटेलाइट जो satellite I R S I R S one जो है प्ले करेगी इंपॉर्टेंट रोल। जो इंफ्रारेड फोटोग्राफ्स होगी लोकेटिंग the geothermal areas में अभी भी चैलेंजेस हैं। हाई जनरेशन कॉस्ट जो है पहली चैलेंज है। मोस्ट जो कॉस्ट है related to the geothermal power plant वो क्या कहते हैं incurred due to the resource exploitation और प्लांट कंस्ट्रक्शन। ड्रिलिंग कॉस्ट जो ड्रिल करने की कॉस्ट है, जो कॉस्ट ऑफ जनरेट करना है जियोथर्मल इलेक्ट्रिसिटी वो डिक्रीज करती है 25% ड्यूरिंग लास्ट टू डिकेड। और जो एक्सप्लोरेशन और ड्रिलिंग है रिमेन एक्सपेंसिव है, रिस्की भी है, क्योंकि जो रॉक्स होते हैं जियोथर्मल वो एक्सट्रीमली हार्ड होती हैं और जो हॉट हॉट और जो डेवलपर्स होते हैं फ्रिक्वेंटली रिप्लेस कर सकते हैं ड्रिलिंग प्रोजेक्ट को। और जो ट्रांसमिशन बैरियर हैं जियोथर्मल पावर प्लांट जो लोकेटेड नियर स्पेसिफिक एरिया, वहाँ से जो रिजर्वायर रिजर्वायर है वो बहुत ही because क्यों ये प्रैक्टिकल संभव नहीं है ट्रांसमिशन कर पाना इतनी दूर से। और जो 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 पोर्ट स्ट्रीम है हॉट वाटर जो है डिस्टेंस वो बहुत दूर है। अब बहुत से बहुत से बेस्ट जियोथर्मल रिसोर्सेज जो हैं वो लोकेट किए जा रहे हैं रूरल एरियाज डेवलपर और जो लिमिट करेंगे by their ability to supply electricity to the grid. जो न्यू पावर लाइंस हैं वो एक्सपेंसिव हैं कंस्ट्रक्ट करेंगी डिफ़िकल्ट टू डिफ़िकल्ट साइड के लिए। मैनी एग्जिस्टिंग जो ट्रांसमिशन लाइंस हैं वो ऑपरेट कर रही हैं नियर नियर कैपेसिटी एंड ये कैपेबल हों, ये एबल होंगी transmit electricity without significant upgrade. Consequently जो एनी सिग्निफिकेंट इंक्रीज हो रहा है number of geothermal power power plant will be limited by the plant जो एबिलिटी जो है करेक्ट करना, अपग्रेड करना, बिल्ड करना new lines to access the power grid और वेदर जो ग्रिड है वो able to deliver additional power to the market. Accessibility जो एसेसिबिलिटी है सम एरिया जो है वो सफिशिएंट हार्ड रॉक जो सप्लाई करते हैं hot water to power station, लेकिन बहुत सारे ऐसे एरिया हैं जहाँ पे हरासनेस जो है हाई माउंटेन्स पे होती है और इसे कर्व कर पाना, एसेसिबल बना पाना जियोथर्मल रिसोर्सेज को ये बहुत ही मुश्किल है कॉस्ट ऑफ डेवलपमेंट के लिए। जो एग्जीक्यूशन चैलेंजेस हार्मफुल जो रेडियो एक्टिव गैसेज हैं एस्केप कर सकती है from deep within the earth और holes drill by the constructor.
जो प्लांट है must be able to contain any leakage gases और जो इंश्योर करें safe disposal of the same. Fuel cell सबसे बेस्ट टाइप के फ्यूल सेल आजकल माने जा रहे हैं, इसको सैटेलाइट में भी यूज़ किया जा रहा है। फ्यूल सेल जो इलेक्ट्रोकेमिकल डिवाइस है, ये कन्वर्ट करेगी केमिकल एनर्जी को fuel directly in very efficiently into electricity. इसमें हीट और साथ में जो कंबशन होगा, मोस्ट सुटेबल फ्यूल जो है सेल हाइड्रोजन और ए मिक्सचर ऑफ कंपाउंड जिसमें कंटेन हो हाइड्रोजन। हाइड्रोजन वाले फ्यूल सेल ज़्यादा यूज़ नहीं हो रहे हैं। जो जो फ्यूल सेल हैं उसमें इलेक्ट्रोलाइट सैंडविच होता है बिटवीन टू इलेक्ट्रोड और ऑक्सीजन जो पास होता है when over one electrode और जो हाइड्रोजन ओवर द अनदर. जब ये इलेक्ट्रोकेमिकली जनरेट करते हैं इलेक्ट्रिसिटी, वाटर और heat. Fuel cell for for automatic automo automobile transport. Compare करें व्हीकल्स जो पावर किया जाए इंटरनल कंबशन इंजन जो fuel cell fuel cell power किया जाएगा व्हीकल को very high energy conservation efficiency होगी और near zero pollution CO two और वाटर वेपर जो है ओनली एमिशन निकलेंगे। फ्यूल सेल जो पावर करे जा रहे हैं इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में स्कोर ओवर बैटरी और जो इनका ऑपरेशन ऑपरेटेड इलेक्ट्रिक व्हीकल हैं in the terms of increase increase efficiency और अर्लियर और फास्टर फ्यूलिंग। इंडिया में जो डीजल है, जो इंडिया में जो डीजल रन बसेज हैं वो मेजर मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट हैं और ये एमिट करेंगे सिग्निफिकेंट क्वांटिटी लगभग एस पी एम और एस ओ एस पी एम और सल्फर डाइऑक्साइड। और जो फ्यूल सेल प्रोड्यूस करेंगे बसेस और जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स इनमें इंट्रोड्यूस किया जाएगा with relative ease of dramatically reduce urban urban air pollution और ये एक पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा अर्बन एयर क्वालिटी के लिए। जो fuel cell for power generation जो जो conventional large scale power plants हैं और नॉन रिन्यूएबल फ्यूल्स हैं वो सिग्निफिकेंट एडवर्स इकोलॉजी या फिर एनवायरनमेंट इम्पैक्ट आ रहे हैं, लेकिन फ्यूल सेल जो है एक्सीलेंट कैंडिडेट्स होंगे for small scale decentralise power generation के लिए। फ्यूल सेल जो है सप्लाई करेंगे कंबाइंड हीट और power to commercial building, hospital, airports, military installation at remote location. Fuel cell जो है एफिशिएंसी इनका लेवल जो है वो लगभग अप टू पचपन परसेंट कर पचपन परसेंट होगी, जो पचपन परसेंट होगी अगर कंपेयर करें thirty five percent conventional power से। और ये जो एमिशन है उसमें लोअर लोअर जो है सी ओ टू और वाटर एवोपरेशन जो है ओनली मेंशन। फ्यूल सेल जो है सिस्टम ये मॉडुलर होगा और ये सेटअप किया जा सकता है इवन पावर is required जहाँ पे भी। कंस्टेंट हाई इनिशियल कॉस्ट जो है बिगेस्ट हर्डल अभी भी बनी हुई है इसके लिए commercialisation of fuel cell. R E N twenty one जो है ये ग्लोबल Renewable Energy पॉलिसी है, मल्टी स्टेक होल्डर नेटवर्क जो कनेक्ट करेगा, जो कनेक्ट कर रहा है वाइड रेंज ऑफ की एक्टर्स जैसे गवर्नमेंट, इंटरनेशनल इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो हैं।
और जो इंडस्ट्री एसोसिएशन है, साइंटिस्ट, साइंस और जो एकेडमा है वो भी वेल, और साथ में सिविल सोसाइटी ये फैसिलिटेट करेंगे नॉलेज और जो एक्सचेंज, पॉलिसी डेवलपमेंट और साथ में जो जॉइंट एक्शन है towards the rapid global transmission to renewable energy. R E R E N twenty one जो प्रमोट करेगा Renewable energy, जो मीट करेगा नीड ऑफ बोथ जो इंडस्ट्रियलाइज और जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं, साथ में जो driven by climate change, energy security, development और poverty alleviation. R E N twenty one जो है इंटरनेशनल जो नॉन प्रॉफिट एसोसिएशन है और committed to the following objective. पहला, प्रोवाइडिंग पॉलिसी रिलेवेंट इंफॉर्मेशन और जो रिसर्च बेस्ड एनालिसिस है ऑन Renewable energy जो डिसीजन मेकर्स के लिए और मल्टीप्लायर्स और public to catalyse policy change, जो ऑफर करेगा platform for inter interconnection between multi stakeholder actor, जो वर्क करेगा Renewable energy और फील्ड और फील्ड वर्ल्ड वाइड और आइडेंटिफाई करेगा बैरियर एज वेल एज जो वर्किंग है bridge existing gap to increase large scale development. और इस तरीके से जो कंक्लूजन है कि एफिशिएंट यूज़ जो है Renewable energy का जो रिड्यूस करेगा over dependence on non renewable source of energy और जो make us energy self sufficient और make our environment cleaner, more जो ग्रीन पावर सोर्स हैं वो डेवलप करे जाएं और डिस्प्लेस करें कन्वेंशनल जनरेशन को। और ये ओवरऑल जो इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट है associated with electricity generation will be significantly reduce. और इसी के साथ ये चैप्टर फिनिश होता है। Thank you.